मुझे अभिमान है इसका कि मैं अंग हूँ वर्दी का बड़ी मुश्किल से मिलता है साहब ये खाकी रंग वर्दी का बचे SSC GD वस्तम में बहुत सारे बच्चों को इंतजार होता है क्योंकि सबसे ज़्यादा फॉर्म चाहे कहीं की स्टेट पुलिस हो चाहे कोई सी भी कि हो सकता है गुझरात का बच्चा 60 नंबर लाकर के सेलेक्ट हो जाए और यूपी का बच्चा 120 लाकर भी सेलेक्ट ना हो ऐसा हो सकता है तो ये रिजर्व करी जाती है हर इस्टेट के लिए विकेंसी तो उन बच्चों को बहुत मौका होता है इसमें जो बच्चे पढ़ा कि नोटिफिकेशन की जानकारी बहुत सांदार आ गई है और आप बहुत खुस हो सकते हो जितना हो सकते हो उतना हो जाईए क्योंकि आपको अब एक्जाम डेट भी पता है ये सब आई कहां से है क्या ये ऑफिशियल जानकारी है जी हाँ SSC ने अपना कलेंडर अपडेट कर दिया है उसमें सबसे लास्ट में SSC GD की वेकेंसी का जिक्र हो चुका है जिसके फॉर्म आपके 24 नवंबर से आ रहे हैं और एक्जाम फरवरी मार्च 2024 में चला गया है अब आपके पास टारगेट सामने है अब जस्ट आपको उसको भेधना है अब ताकत हिम्मत जान जिद जो आपको लगानी है लगा डालिए क्योंकि SSC GD जिन बच्चों का सपना होता है कि मुझे CRPF की वर्दी चाहिए मुझे CISF की चाहिए मुझे BSF में जाना है या मुझे SSF में जाना है ITVP में जाना है या असम राइफल एक दम आर्मी जैसी वर्दी चाहिए तो असम आपको बता दूँ पहली बार यह 13 भासा पिलस हिंदी और इंग्लिस में एक्जाम होने जा रहा है आपकी जो चोईस है आप असम से हो तो असमया में एक्जाम दे सकते हो आप महराश से हो तो मराठी में एक्जाम दे सकते हो यह सिर्फ MTS और SSGD में हुआ अब तक SSC के तो या नीचे पर हुआ वो आप आज अपडेट है तो बच्चे इसमें मैं इसका बड़ा फोटो लेकर के में अलग लगवा दिया है ताकि क्लियर हो जाए कॉंस्टेबल जीडी इन सेंट्रल आर्म फोर्सेज सीप एफ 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 राइफल में जीडी आसम राइ है और इसको नाम दिया है इन्होंने स्सीजीडी 2024 2024 फॉर्म ऑह रहे हैं 2023 में और नाम दिया है 2024 इसका मदलब क्या हुआ कि ऑने सीचगेटर बेद्ल बच्चो फरवर य मार्च मे अब कर मार्च में आपका एग्जाम होने वला है से मान के चलो 15 सेप्टेंबर जो भी आप मानते हो अक्टूबर इसलिए कि 15 फरवरी फरवरी मार्ज बोला था 15 फरवरी के आसपास एक्जाम तो 15 सेप्टेंबर से 15 फरवरी क्यों कितना दिन तो आपको दिमाग को सेट करने में लग जाए कि पढ़ाई करूंगा अब तो यह अक्टूबर नौवंबर दिसमबर जनवरी फरवरी पांच महा हैं आपके पास क्या पांच महीने में नौकरी मिल सकती है सब्सक्राइब की बाकि बिहार राजिस्थान ऐसे स्टेट को MP इनको थोड़ी सी महनत की ज़्यादा जरूरत होती है आपका अगर पुराना बेश है तो बहुत बढ़िया और नहीं तो पांच महीने आप भी लगातार महनत करिए आपको भी नौकरी मिलेगी अब एज क्या है उस पर आ रहा हूं बच्छो अभी एज का जो नोटिविकेशन में ही क्लियर होगा लेकिन मैं पहले बता देता हूं पहले क्या क्या हुआ है उसके हि अब भी लगती है ठीक है तो बच्छे एक्जाम के टाइम पर ही आपके NCC के मार्क्स भी जोड़ दिया जाते हैं NCC के कितने मार्क्स मिलते हैं वह अभी बता दूँगा तो बच्छो यह रहा पूरा प्रोसीजर SSCGD में भरती होने का 24 नवंबर को फॉर्म अब आपको यह पर भी दिखा दिता हूँ कि में क्या सूट आती है क्या नहीं आती है यह पीछ resonance नहीं आया भी यह पिछला है नोटीफिकेशन आएगा इस बारका 24 नौनबर 002023 को अभी सब्सेची बाद है कि हमारे पास टाइम है त्यारी करने का लिएख सब चीज की और अससी बिल्कुल क्या कोई छूट मिल सकती है जी नहीं चांसिस बहुत कम है या मैं कहूं ना कि बराबर चांसिस है यह मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है क्योंकि पिछली बार छूट का इन्हों ने कारण कोरोना दिया था इस बार वो कारण नहीं है ठीक है और एक इन्होंने एक्जा यह एज है पूरी ठीक है और 10 पास क्वालिफिकेशन है सिर्फ 10 पास कितने भी नंबर हो कोई दिक्तत नहीं कैसे भी पास हो किसी भी बोर्ड से हो अपने स्टेट बोर्ड से किसी से भी 10 पास होने चाहिए बस ठीक है बच्चो तो यह एज का अभी और क्लैरिटी आएगी इस तारीक को अभी सिर्फ हम पिछले के अकॉर्डिंग जिक्र कर रहे हैं यह अभी मैंने वीडियो बनाया था दो तिन दिन पहले आपको पता भी होगा